नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with Abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो Jharkhand high court के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, चाहे आप असिस्टेंट की बात कर लें या फिर सिविल कोर्ट में जो आपकी Clerk की जो वैकेंसी आई थी 410 के आसपास, या फिर आपकी Typist की जो वैकेंसी आई हुई थी, इस तीनों के रिगार्डिंग आप देख सकते हैं Official Notification. आप वेबसाइट पे जाकर के देख भी सकते हैं, आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा Jharkhand high court dot N I C dot in. ठीक है भाई, तो क्या क्या नोटिफिकेशन आया है, तो सबसे पहले देखिए आपकी जो टाइपिंग होगी उसके रिगार्डिंग यहाँ पर आपको बातें बतला दी गई है। दूसरा, आपको इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि आपका एग्जामिनेशन डेट एक्सपेक्टेड क्या हो सकता है। जो अभी झारखंड में सिनेरियो बनी हुई है, एक तो आपका विधानसभा इलेक्शन है, इस इलेक्शन का सिंपल सी बात है, एग्जामिनेशन कंडक्ट कराना तो गवर्नमेंट का काम होता नहीं है, उनका काम है अपनी कुर्सी बचानी। तो कुर्सी बचाया तब जाएगा जब तक कि आपका एग्जामिनेशन ना हो जाए और पूरी की पूरी प्रोसेस एटलीस्ट कम से कम डीवी ना हो जाए, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो मेन मकसद है उनका कुर्सी बचाना, तो इस कुर्सी बचाने के लिए उनको पेपर कंडक्ट कराना। तो खैर इन पे भी हम लोग बातें पूरी डिटेल इस पे कर लेंगे। चलिए एक एक करके पहले नोटिस को देख लेते हैं कि क्या आपका नोटिफिकेशन या फिर क्या नोटिस आई हुई है। दूसरी बात, आप Jharkhand high court assistant की तैयारी कर रहे हो चाहे Clerk की, देखिए एक तो आप यहाँ पे सीटों का जो संख्या है और आपका यानी कि सीट यानी कि नंबर ऑफ सीट और जो स्टूडेंट्स अप्लाई किए हुए हैं, इस पे आप थोड़ा सा ध्यान देना है क्योंकि इस बेसिस पे ही आपका तैयारी भी टिका हुआ है। अगर आप बात करते हैं Jharkhand high court, आते हैं दूसरे इमेज में, यहाँ पे आते हैं। देखिए सबसे पहले इस नोटिफिकेशन को पहले पढ़ लीजिए कि क्या बताया गया है। ये आपका जो नोटिफिकेशन आया है advertisement number zero one A double C T S दो हज़ार चौबीस for recruitment of the post of assistant, यानी कि जो Jharkhand high court के लिए जो असिस्टेंट के पद पर जो 50 प्लस के आसपास जो सीट थी, इसमें आपको ये बताया गया है कि जो आपकी टाइपिंग होगी भाई, ठीक है, वो आपकी इंग्लिश लैंग्वेज पे, यानी कि जो कंप्यूटर स्किल टेस्ट जो होना होने वाला है, जो काफ़ी स्टूडेंट डाउटेबल थे, तो इसमें तो ये क्लियर है कि आपका टाइपिंग इंग्लिश में होगा। दूसरी बात, कई स्टूडेंट को ये भी डाउट है कि ये टाइपिंग कैसे, कि आपको कोई पेपर दे दिया जाएगा या कोई पैसेज रहेगा जो आपको देख करके टाइप करना, तो ऐसा नहीं होगा। उम्मीद है 99% चांस है कि आपको स्क्रीन पे ही दिखेगा और आपको उसको टाइप करना पड़ेगा, ठीक है ना। ये आपका विंडोज़ 10 पे ही ये सारी प्रक्रियाएं कराई जाएगी। ये तो देखिए ऑफिशियली ये आपके पास है, लेकिन ये जितनी भी चीज़ें बताई है, बताया गया है आपको, ये उम्मीद रखिए 99% ऐसा ही देखने को मिलेगा।
क्योंकि पूरी की पूरी क्लैरिटी के साथ ये लोग नोटिस देते नहीं है जो देना चाहिए। बाकी जितनी जानकारी है उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे आपको बता दिया। अब देखिए यहाँ पे खास करके इस एग्जामिनेशन की बात की जाए तो यहाँ पे जो सीटों की संख्या है 50 से प्लस के आसपास जो भी है, ठीक है ना, यहाँ पे बहुत अच्छी खासी नंबर में यहाँ पे सीट इस फॉर्म को अप्लाई किया गया, यानी यानी कि यहाँ पे कट थ्रो कंपटीशन है भाई। टाइपिंग तो आपकी बात, पहले आपको रिटन पेपर क्वालिफाई करना होगा जिसमें आपको 30 क्वेश्चन आपको पता है मैथ्स एंड रीजनिंग है, 30 क्वेश्चन आपका इंग्लिश रहेगा एंड then 30 question आपको जीके से रहेगा। 90 क्वेश्चन का यहाँ पे गेम है। और जिसमें मैंने फिर से कहा कि अगर आप इस पेपर की तैयारी कर रहे हैं, इसमें क्वालिफाई करना है इस पेपर को, तो आपको मैथ्स और रीजनिंग बहुत अच्छा करना ही पड़ेगा। और इंग्लिश को कैसे आप तैयार कर सकते हैं इसके बारे में मैंने बहुत डिटेल में बताया हूँ। और जीके देखिए, Jharkhand high court का अगर आप जीके देखेंगे तो थोड़ा पेचीदा, खास करके इनका फोकस होता है स्टैटिक पार्ट में। तो देखिए मैथ्स और रीजनिंग जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं 30 में 30 आप कर पा रहे होंगे। इंग्लिश का हमने कोई कोर्स नहीं दिया है, जीके का हम लोग कैप्सूल सीरीज चला रहे हैं खास करके सीजीएल के लिए, तो आप इसमें इनरोलमेंट लेंगे तो आपका पूरा का पूरा काम यहाँ पे कवर हो जाएगा। तो केवल आप इंग्लिश के लिए, और इंग्लिश की आप कहीं से भी किसी और भी संस्थान से जुड़ करके तैयारी कर सकते हैं जहाँ अच्छी तैयारी कराई जा रही है हाई कोर्ट के लिए। बाकी मैंने बता रखा है कैसे तैयारी करना है इंग्लिश के लिए, आप चैनल पर विजिट करेंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगा। नेक्स्ट अब आइए दूसरी जो वैकेंसी आपकी आई हुई थी Jharkhand high court की, ये टाइपिस्ट वाली जो वैकेंसी, अभी हम लोग आएंगे सिविल कोर्ट के पास भी। देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है कि जो एडवर्टीजमेंट नंबर आपकी दिख रही है यहाँ पे, खास करके टाइपिस्ट पद के लिए जो कोर्ट में आपकी रीडर कम डिपोजिशन के लिए आया हुआ था, इसमें भी आपको बताया गया है कि typist for civil court of the state of Jharkhand that is to inform that the font, जो यानी कि जो फॉन्ट रखा जाएगा आपका टाइपिंग के दौरान वो आपका कुर्ती देव टेन होगा, ठीक है। ये क्लियर हो गया आपका। ये भी विंडोज 10 में ही होगा, सेम स्क्रीन पे ही आपको सब कुछ मिलेगा और उसको आपको देख करके टाइप करना पड़ेगा। क्योंकि कई स्टूडेंट मैसेज कर रहे थे कि सर क्या प्रोसेस होगा, तो ये आपका प्रोसेस है, ये ऑफिशियली तौर पे। यहाँ पे अच्छा चांस है सिलेक्शन का, क्योंकि यहाँ पर जो 600 के लमसम शायद वैकेंसी है, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, यहाँ पर फॉर्म भी काफ़ी कम अप्लाई हुआ, तो यहाँ पे एक अच्छा चांस है सिलेक्शन काफ़ी स्टूडेंट का हो सकता है। अब आइए सिविल कोर्ट की बात कर ले। सिविल कोर्ट में अगर आप देखेंगे एग्जामिनेशन डेट के बारे में बात कर लेंगे हम लोग। इसमें सिविल कोर्ट के बारे में बात किया जाए जो आपका Clerk के पद पे आई हुई है, जो असिस्टेंट पद पे, जिसे आप असिस्टेंट पद भी कहते हैं झारखंड के लिए, यहाँ पे भी जो पैसेज आपको टाइपिस्ट करना है आपको इंग्लिश में ही, ठीक है। सेम आपका जो असिस्टेंट हाई कोर्ट का होगा वही ये भी होगा, इसमें तो कुछ अलग होगी नहीं, सेम चीज यहाँ पर भी है, ठीक है। तो ये हो गया आपका ऑफिशियली तौर पे आपका जो नोटिस आया हुआ था यहाँ पर। बाकी मैंने बता दिया आपको जो भी चीज़ें और आपको टाइपिंग के दौरान आपको मिल सकता है।
सॉफ्टवेयर वगैरह होप शो कि विंडोज़ टेन पे ही आपको करना पड़ेगा। क्लियर है ना? अब बात हो गई आपकी, यहाँ पे भी सिलेबस सेम रखा गया आपका maths reasoning science GK and then आपका इंग्लिश है, ठीक है? मैथ रीजनिंग में आपको तीस सवाल और तीसों के तीस आपको सही करना, इस एग्जामिनेशन को क्रैक करना है तो एक तो बात आप याद रखिए कि मैथ्स एंड रीजनिंग, ठीक है, जहां से तीस सवाल बनने वाले हैं, ये आपका अगर तीस सवाल सही नहीं हो रहा तो इस पेपर को क्वालिफाई करना मुश्किल है, क्योंकि इंग्लिश में आप तीस में तीस नहीं कर पाइएगा, क्योंकि दस नंबर का तो आपको पैसेज ही मिलेगा, बाकी बीस नंबर में आपको पूरा का पूरा ग्रामर पोर्शन है, देन आपका वोकेबलरी पूरा साइनो है, एंटोनिम्स है, इडियम फ्रेज है, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है, प्रीपोजिशन का कंसेप्ट है, फिर active voice, passive voice, direct speech, indirect speech से आपका काफ़ी अच्छा वेटेज देखने को मिलेगा। लेकिन अब डायरेक्ट स्पीच और इनडायरेक्ट स्पीच से या वॉइस, ये चैप्टर कब बनेगा? जब आपका वर्ब क्लियर है, एडवर्ब क्लियर है, नाउन क्लियर है, प्रोनाउन क्लियर है, इसलिए पूरा ग्रामर आपको अच्छे से करके जाना ही है भाई, ठीक है। तो इंग्लिश वाली वीडियो देख लीजिएगा, तो मैंने बुक के बारे में बताया है, नीतू सिंह मैम का जो बुक है आपका प्रिंट टू पैरामाउंट या कैडी कैंपस के नाम से भी आती है, उसको ले करके सारे चीज़ को अच्छे से कवर कर लीजिए, या किसी भी टीचर से जुड़ करके आप इंग्लिश कवर कर लीजिए। मैथ्स रीजनिंग हमारे लक्ष्मण सर ने बहुत ही शानदार वे में आपको कवर करवा दिया गया है, और इसमें 20 प्रैक्टिस सेट भी आपका यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को हम लोगों ने करा दिया। आपको उसका लिंक पूरा का पूरा प्लेलिस्ट बना दिया गया है Jharkhand high court के लिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। अब 20 प्रैक्टिस सेट आप यहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, यानी कि 20-20 क्वेश्चन यानी 400 क्वेश्चन आपको मैथ्स का करा दिया गया है। सेम 400 क्वेश्चन आपको रीजनिंग में भी अब स्टार्ट कराया जाएगा, ठीक है। रीजनिंग अभी सर को क्लॉक और कैलेंडर पढ़ा लेना, देन वो आपका प्रैक्टिस स्टार्ट कर देंगे। मैथ्स का यूट्यूब पे 17 हो गया है, 18वां आपका अपलोड हो जाएगा वीडियो। तो खैर ये सब हो गए तैयारी को लेकर के। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं एग्जामिनेशन। तो देखिए एग्जामिनेशन की पूरी चांसेस है कि आपका पेपर यहाँ अगस्त के आसपास ये पेपर होने की काफ़ी उम्मीद है, ठीक है भाई। ये बात है उम्मीद की, क्योंकि यहाँ पर अभी झारखंड में जो भी सिनेरियो बन रहा है बस इलेक्शन के कारण ही है। अब इस इलेक्शन के दौरान इन सारे पेपर को कंडक्ट कराना ही होगा। बाकी अब इस पे अब कितना यहाँ पे ये लोग काम करते हैं नहीं करते हैं, लेकिन इलेक्शन का जो भी फोर्स है इनके ऊपर प्रेशर है, एक छात्र की जो बेरोजगारी की जो भी समस्या है, अगस्त में उम्मीद रखें कि ये पेपर कंडक्ट करवा लिया जाएगा। तो आपके पास अभी 50-60 दिन का जो समय है, इस पे अकॉर्डिंग आप तैयारी कर सकते हैं। जो हमारे साथ मिलकर तैयारी करना चाहते हैं हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा जो ऐप है आपका focus study with Abhi के नाम से ही मिल जाएगा, focus study with Abhi के नाम से ही आपको मिल जाएगी, और यहाँ पे ही आपको सारा कोर्स भी मिल जाएगा। बाकी अगर कोई भी डाउट होगा तो आप इस नंबर पे भी संपर्क करके पूछ सकते हैं हमारे से, ठीक है भाई। तो ये आपको पूरा का पूरा जो नोटिफिकेशन तीनों आई हुई थी, चाहे हाई कोर्ट की असिस्टेंट पद की हो, चाहे सिविल कोर्ट के असिस्टेंट, चाहे टाइपिस्ट की। तो कुर्ती देव टेन के लिए आप रेडी रहिए, खुद को आप लोग उसमें ही टाइपिंग कर भी रहे होंगे होप शो। बाकी आपका जो उधर का जो डाउट है और पैसेज को लेकर के थोड़ा सा आपके अंदर जो डाउट है देखिए वो भी क्लियरेंस अभी कुछ मिला नहीं है, ठीक है ना। बाकी जैसे पैसेज आप अभी तैयारी कर रहे करते जाइए, थोड़ा बर्निंग टॉपिक अभी जो है उस पर ज़्यादा फोकस करिएगा, खास करके क्लाइमेट इशू को लेकर के इन्वायरमेंट में जो भी चीज़ें अभी चल रही है, जैसे आप देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा, तो अभी जैसे इलेक्शन हुआ है उस पर पे भी आपको लिखने को मिल सकता है पैसेज, ठीक है। स्टैंडर्ड जो वर्ड यूज़ करें बहुत अच्छा होना चाहिए, बस मेन मकसद Jharkhand high court का यही है पैसेज लिखवाने का, ठीक है भाई। होप शो और भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। आपको क्या लगता है ये एग्जामिनेशन कब तक हो सकता है? ये आपका अगस्त में मुझे लगता है कि हो जानी चाहिए पेपर, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और वीडियो जरूर देखिएगा, प्रैक्टिस सेट यूट्यूब का सारा सारा कराया गया भाई यहाँ पे, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट। चलिए धन्यवाद।